दोस्तो आज के spoiler में बात करेंगे आगर आपके पास bank statement नहीं हैं और company आपसニ अ भात के लिसे टो फिर आप को क्या करना चाहिए तो दो दोस्तों होता क्या कि जब आप किसी organization में काम कर रहे हो नियुकर होते हो और वहां से कामपनी आपसे ब ensuite में मांगती है मुझे बैंगिस टेड्मेंटों से लिए इसके अलावा हो सकता है वह आप से बैंग स्टेर्मेंट भी मांगते हैं अभी तेखो अगर आपका ओया पिशयर्माण काम आपटा है तो आप याफ भी उनको पास है तो आपका experience genuine माना जाता है वो चाहें bank statement हो चाहें पी update हो और चाहें form 16 हो आपके पास अभी क्या होता जब हम लोगों के पास यह तीनों documents नहीं होते हैं जिस company में काम कर रहो हो सकता आपकी salary credit now होती हो account में आपको cash मिलती हो तो यह situation भी हो सकती है तो इस case में क्या करना होता कि दोस्तों जब भी हम कभी interview देने जाते हैं जब भी किसी company में हम लोग जब interview देते हैं तो उस company को वह हम पहले बता के चलते हैं कि जो मेरी current company है वहाँ पर सारे documents in hand होते हैं like offer letter experience letter salary slip सारे documents मेरे पास in hand है मेरे पास कोई पीप detail नहीं है कोई भी documents on email नहीं है bank statement भी मेरे पास नहीं तो यह चीज़ें आपको पहले clear करनी परती है interview का time आपको वहाँ पर selection हो जाए तो बाद में वह problem ना है कि नहीं आप मुझे bank statement दो आप मुझे salary slip दो आप मुझे पीप detail दिखाओ आप मुझे form 16 लाके दिखाओ तो वह problem आपको बाद में ना हो इसलिए interview के पहली आप detail में बता दो कि मेरी situation है अगर वह situation उनके लिए okay होगी उसे कोई problem नहीं होगी अगर इनायन भी acceptable होगा तो ही आपको वह in करेंगे तब ही आप पर वहरी करती रहती है कोई company in hand भी ले लेती है कोई company से पी अब detail वालों का इसलेक्शन करती है तो अच्छी सिच्चुशन कभी भी आ सकती है तो मेरी काने का मतलब है कि यह चीजें आप पहले से तो आप पर डिसकस करके चलें बस आच की वीडियो में इतना ही वीडियो अगर अच्छा लगा तो लाइक से रहें चलो सब्सक्राइब जलू करें मेरा नामे शबाम मैंबल को ने एक लिए विडियो में तेल आन हव ग्रेट मूमेंट और टोंट फोर्गेट टो लाक से अन कांगा लगा लाइक से अनुट।